दोस्तों ये किक स्टार्ट स्पोर्ट की केम शाफ्ट है, जो हमारी bs6 sport है किक स्टार्ट वाली, और उसके अंदर प्रॉब्लम क्या रहती है, किक बहुत ज़्यादा हार्ड रहती है उसके अंदर। तो उस हार्ड के लिए ये वाली आपको किक शाफ्ट चेंज करनी है, जो मॉडिफिकेशन वाली है। एक वीडियो मैंने पहले भी बनाया था इसके लिए, लेकिन तब भी कुछ लोगों के कमेंट आते रहते हैं, इसलिए थोड़ा शॉर्ट वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा बड़ा था। तो मैं इसके कैम शाफ्ट को बाहर निकाल रहा हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों कि इसमें फ़र्क कहाँ पर दिया है कंपनी ने। अब काफ़ी मैकेनिक ऐसे भी है जो फ्लैशिंग करके इसे ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन फ्लैशिंग से मेरे भाई इंजन के पार्ट ठीक नहीं होते हैं, केवल इलेक्ट्रिक पार्ट फ्लैशिंग से ठीक होंगे, उनका करंट कम ज़्यादा हो जाएगा फ्लैशिंग या रीसेट मारने से, इंजन के पार्ट कम ज़्यादा नहीं हो पाते हैं। तो ये जो केम शाफ्ट है पुराने वाली दोस्तों, ये यहाँ जो ये ठोकर दी हुई रहती है इसकी, यहाँ से कंपनी ने थोड़ा इसको बढ़ा रखा है ताड़ी ताकि हमारी वाल हार्ड दबे, हमारी वाल हार्ड दबे, इसी वजह से किक हमारी वो हार्ड लगती है, सिर्फ यही वजह होती है इसकी। अब इन चीज़ को खराद वाले के पास में ऐसे टूल्स होते हैं दोस्तों, जिनसे वो चेक करके आपको बता देता है कि कितने एमएम का फ़र्क है यहाँ पर। लेकिन आप बार-बार खराद वाले के पास में नहीं जाओगे, या आपके पास शायद ऐसे टूल नहीं होंगे, आपको केम शाफ्ट चेंज करनी है, या आप कोई गाड़ी के ग्राहक है यानी यूज़र है गाड़ी के, तो आप तो नहीं जाओगे, आपको पता भी नहीं होगा खराद वाला कौन होता है इनका। यहाँ से फ़र्क इनके अंदर होता है। इसके अलावा भी अगर आप बाइक के यूज़र हो या आप एक मैकेनिक हो दोस्तों, तो इसकी पहचान किस तरीके से करनी है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जो हमारा दोस्तों ये छोटे वाला बैरिंग लगा हुआ है, दोनों केम शाफ्ट में छोटे वाला जो बैरिंग लगा हुआ है, बैरिंग वगैरह कोई सा चेंज नहीं है इसका, बैरिंग सब सेम है और देखने में भी आपको सेम लगेगी। लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ जो नए वाला है मॉडिफिकेशन वाला, वो यहाँ से प्लेन रहेगा, बैरिंग और ठोकर के बीच में प्लेन रहेगा, लेकिन ये वाला प्लेन नहीं रहेगा दोस्तों। तो पुराने वाले में प्लेन नहीं रहेगा और नए वाली में प्लेन रहेगा। तो उससे आप समझ लेना कि मेरी नई कौन सी केम शाफ्ट है और पुरानी कौन सी केम शाफ्ट है। उसके ज़रिए आप दोस्तों अपनी हार्ड किक वाली गाड़ी को बिल्कुल ठीक कर सकते हो और कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, केवल यही चीज़ चेंज करनी। गाड़ी को मैंने कंप्लीट फिटिंग कर दिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि एक बच्चे से किक लगवाऊंगा इस गाड़ी के अंदर, एक बच्चा किक लगाएगा तो वो किक मार पाएगा कि नहीं। पहले बड़ा आदमी भी इसमें किक नहीं मार पा रहा था, ये बच्चा है मेरे पास में एक, ये देखो ये आसानी से किक लगा रहा है।
तो इसमें यही है दोस्तों, उसकी ठोकर बड़ी होने की वजह से किक हार्ड लगती है। और थोड़ा अगर वीडियो अच्छी लगी हो आप लोगों को तो लाइक शेयर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर हम इसी तरह की bs6 bike का ऑल रिपेयरिंग लाते रहते हैं, किस किस तरह के उनमें फॉल्ट आते हैं और कहाँ से आपको उन फॉल्टों को पकड़ना है, कहाँ से सॉल्व करना है। इस चैनल पर हम सारी ऐसी ही वीडियो दिखाते हैं और आज की डेट में लगभग इस पर 475 वीडियो के आसपास पड़ी हुई है इस चैनल पे। हमारा दूसरा भी चैनल है टिप्स एंड ट्रिक्स करके, उस पर भी हम bs6 की गाड़ियाँ लाते हैं ठीक करने के लिए, उस पर भी यही चीज़ हम दिखाते हैं, TVS tips and tricks. तो ये देख सकते हो एक बच्चा किक लगा रहा है और गाड़ी को स्टार्ट कर रहा है। ये गाड़ी देखो हमारी स्टार्ट हो गई है, मैंने थोड़ा आवाज़ बंद की है। Thank you दोस्तों।